दबल अजमेरा, दबल सर, गुड आफ्टरून, स्वागेच्छे सर राश्यो उपर आने, सवती पहला बजेट जे अपड़े गईकालेक अनॉंसमेंट जोयू छे, ओवरॉल अपेक्षा जरी तेक बंती देखाने रही हाती, अपड़े जोरे बिस्नेस अब्डेट समय पता मे परन्तु कही रिदे आनॉंसमेंट ओवरॉल एक वियू लेए सवती पहला तमारी पास है, तमें जोय रियाचों इंडस्ट्री माटे सेक्टर माटे मारू पर्सनल यह मानूं छे के आप बजेट, ओवरॉल सेक्टर मा अगर आप जो हो तो फुलिस्टिक वियू मा एक सारू बजेट छे, बिकॉस एक खाली पर्टिकेलर सेक्टर ने नहीं, पन अगर आप जो हो तो, जेम रियाल एस्टेट नी बात करूं तो, जेम प्रदान इंफरस्ट्रक्चर घड़ा लेक्ट्र छे तो, जेहां जेहां इंफरस्ट्रक्चर बने छे त्याहां त्याहां टेविल इस्टेट पन वदे छे, तो मारू ओं मानूं छे के रियाल एस्टेट उपर जो हो चे प्रधान्मंत्री आवाज योजना अफोरड़ आवसिंग जो हो तो आजे encouragement, stamp duty माटे ने ना taxation माटे छे प्लस आजे तमें जे बदा एलो का एड डॉर्मेटरी housing माटे नी you know municipal housing के municipal local municipal bodies निगी दूझे के एनी उपर का एक working करो तो overall तमें जो हो तो हर एक segment ज्या real estate में लागे छे ने real estate नो growth दिखाई छे एमा कैक ने क्या आ बजेट उपर एक टच मड़े हो छे औने आ बजेट उपर थी एनू एक long term उपर real estate उपर सारू मने हो देखाई छे क्या नी profitability आने growth सारू देखाई रहा छे डेफिनेटली सर अमुक जे मुद्दाव सेक्टर माटे महत्वना छे ना पर वियू लेए सो थी पहले LTC जे एक आयांती इंडेक्सेशन बेनिफिट चे छे ए आयांती दूर करवा मा आवया छे कई रीते तमें समझाओ श्रो के आनी असर तमें जो ही रहा छो तो एमा यूनों में भी नेक्स बेत्रण वरस्तु भी कदा चानी थोड़ी असर बिड रेंज बारेसे का इन बिट्वीन बेस है बट अगर हूं लॉंग टर्म जो हुचू तो लॉंग टर्म माटे आ जे साड़ा बार टका करवा थी जे आख्या आख्यों और एक पार जे र बदू फाड़ो एक्विटी मां के गोल्ड मां के स्टॉक्स मां एवी रिते राखे जे और रियल एस्टेट पर उच्छो राखे जे किम्टे जेमां लॉंग टर्म कैपितुल गें टाइक्स बदू अतो पन जारे आप बद्दा एक थाई जाए जे एट वन टाइक्स ब्रै ए विशाँ पूछवा मागे शे एफम अद्वारा यां थी जाहरात था हती हमने एंकरेज करियो स्टेट्स विल विच कंटिनु तू चार्ज हाय स्टेंप दूटी तू मोडरे दे रेट्स फोरोल आज अनॉंस्मेंट था जाहरात था में जो रिया अच्छो अर्बन डेव अगनो हमेशा चातबार दे चार्ज हमेस्साई सब्सक्राइब ये बोवच सारा थाया औने हिस्टोरिकली समझो के अगर एक्जांपल दमने आपो के 10,000 फ्लैट वेचा था था ए 6 महिना नी अंदर गया 6 महिना मा एटला 10,000 फ्लैट थी वधू आ बे टका स्टैम जूटी करवाती थाया तो एलोकानो घटाड़ो न थी थायो पन वधारो थ है रेजिस्ट्रेशन मां तो जहरे पन गवर्मेंट एक इंसेंटिव आऊ आपे छे एना थी सैम ड्यूटी एक मुटी इन्वेस्मेंट थाई जाए लोकों नी वाटे आनने जो एमा राहत मढ़े तो डेफिनेटली ये बहु मोटो मूँ छे आनने मारू 100% एऊ मानूँ छे कि कोई पन रैशनली सैम ड्यूटी जो फ्लैट नी के रियल एस्टेट नी होई तो बेथी तरन टका नी वच्चे हो हुई जो है आज नी धारिक मा हमुग जो के है पांच अने छच है जे वस्तु बेथी तरन टका हो भी जो है जी डेफिनेटली अन्या सर एक हाइलाइट आती सेक्टर माते जे नेशनल रिल एस्टेट डेवलोप्मेंट काउंसल त्वारा आया थी जे सजेशन आतो टेक्स एक्जैंशन अने इंट्रेस्ट पेमेंट माते तो हाउसिंग डेमांड जे एनने एक बूस्ट माते तो डेफिनेटली जे हाउसिंग ओवराल आ अमारी घणा वक्त की डिमांड पन हाती अने जो हाउसिंग डिमांड आजे रियल एस्टेट नी डिमांड रमें जो तो सारी ये भी छे लोकों नू एक इन्वेस्मेंट एसिट क्लास रियल एस्टेट उपर वत्तु जाए वो द डेफिनेट आप एक बूस्ट मढ़ी रियुचे लोकों नू डिसिजिन फास्ट करवा माटे अने होमलोन थी लोकानी लिक्विडिटी अने फ्लैक लेवानी डिसिजिन पन फास्ट थाई तो ओवराल डेफिनेटली आप बद्दा सेक्टर्स जारे रियल एस्टेट उपर को इंडिरेक्ली सपोर्ट करी रही जो तो डेफिनेटली आ एक बसो हैसी इंडर्स्री नो ग्रोच ने ना खाली रियल एस्टेट जी डेफिनेटली सर अर्बन डेवल्मेंट पर पर खास एक फोकस आपड़े सरकार तरफ ते नारामंत्री श्री द्वारा जोई हुआ तो अर्बन पर एक फोकस डेवल्मेंट माटे नहीं जाय रहा थे एनी असर के रही ते जोई हुआ तो जै मैं कि दू के आजे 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 पर इंफ्रास्ट्रुक्चर डेवल्मेंट जारे आने स्पेसिफिकली जारे ट्रांजिट ओर्येंट डेवल्मेंट थाई जाने चाउच सिपीज मां थासे एनों एकज साथी मोटो बेनेफिट चे होई चे के आएक प्लाइन डेवल्मेंट थासे टॉप अफ दे लाइन इंफ्रास्ट्रुक्चर टॉप दे लाइन टेकनोलोजी आने इई आखे आखो नों इंटीग्रेटेड एक डेवल्मेंट आजे जो जे आप जो ही रिया छो के जारे प्लाइन डेवल्मेंट थाए तो आपने इंडिया मा जो ही है तो चंदीगर एक प्लाइन डेवल्मेंट थाए तो अगर आप जो हो तो नवी मुंबाइ एक प्लाइन डेवल्मेंट हातू तो ए बदी शहरों जे ग्रोथ थाई चे आने एन अजू बाजू नो इंफ्रास्ट्रक्चर ने फेसिलेटी जे होई चे आज ती लगबग नेक्स पचास थी यहसी वरा सो वरा सो प्लानिंग करी ना किया तो आवा ट्रांजिट ओरियंटे डेवलाप्मेंट जे चाउच सिटीज माता से स्पेसिफिकली एनी उपर थी एनी आजू-बाजूनी एरिया मा अन्य स्पेसिफिकली एरिया मा जौब डेवलाप्मेंट था से ओफिसिज आउसे रीटेल आउसे और अन्य ओवराल रियल एस्टेट नो अन्य लोकों नो ग्रोथ एरिया मा सारव यहां वो पॉजिटीव था अन्य मारू यह मानूँ छे के आ वस्तू हर एक सिटी ना मेजर सिटी मा तो होवी जोए पन टीर टू नी सिटीज मा पना दीरे दीरे प्रोबबली एना थी ओचा लेवल नू पन आ करवा थी जॉब डेवलाप्मेंट इन लौग रन बहुस हारू देशी देफिनेटली दव अने तमें कही रही थे असर जो होई रहा चो जे मैं कही दू के रेंटल हाउजिंग एक पॉलिसी छे यह गवर्मेंट इने एंकरेज करे चे बहुस सारी वस्तू चे कि जे इन मू में चे के आजे बंबे जेवा शहर मा जारे लोकों यहां काम करवा आवे चे अने जे प्रॉबबली एनी माटे एक सारू घर इना वर्ट प्लेस थी इने मड़े के हूँ समझो आजे बंडरा मा काम करू चो ने मारे अगर वसाई थी आऊ पड़े चे तो ए वो ट्रैवल टाइम मारो बच्चे ने कदाज माने बंडरा नी आजू बाजू माज एक एक ए तो मारो ट्रैवल ट्राइम बचे मारी एफिशेंसी वादे चे तो आ बदी ओवरॉल यूमन लाइफ में अपील करती और लोकों ने शहर मां रेवा थी एनी एफिशेंसी वादार वादी और रेंटल हाउजिंग स्कीम इन लॉंग रन पॉर्ड वर्किंग पीपल बिल बेर वेरी पॉजिटिव अन्हां 100% बदी शहरों मां हो जो एफिशेंसी वादी ने खास करी ने हूँ मारी टीम ना खणा जे चे मुंबई मारा ही ना में लोको संजी शेके ने जे स्पेश्य तमें नवी मुंबई डेवलोप्मेंट अर नी जे एक वात तैया ती करी हाती तो न झाल झाल